तो देखती आंखों और सुनते कानों को Shahrukh का सलाम पहुंचे और welcome to my YouTube channel. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूं Photoshop का पार्ट सिक्स। ठीक है जी, आज हम सीखेंगे कि हम मैनुअल सिलेक्शन और मैग्नेटिक और लेसो टूल में जो सिलेक्शन होती है वो किस तरीके से कर सकते हैं। मतलब अगर हमें किसी चीज़ को भी कट करना हो, इमेज को कट करना हो बैकग्राउंड से, तो वो हम किस तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप राइट क्लिक करें तो हमारे पास तीन ऑप्शन आते हैं, लेसो, पॉलीगोनल लेसो टूल और मैग्नेटिक लेसो टूल। इन तीनों का इस्तेमाल मैं आपकी, आपको आज की क्लास में सिखाऊंगा। और मैं आपको ये भी बताते चलूं, जैसे ही ये कोर्स खत्म होगा या फिर हो सकता है बीच में ही मैं आपको फ्रीलांसिंग की तरफ लेके जाऊं, जिसके जरिए आप बहुत कुछ कमा सकते हैं, अर्न कर सकते हैं। ठीक है जी, तो हम स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। यहां से हमारा पहला टूल होता है लेसो टूल। लेसो टूल क्या होता है? लेसो टूल लाइक एक, आप मैनुअल सिलेक्शन करते हैं किसी चीज़ की भी। फर्ज करें मुझे इस बर्गर को काटना है तो मैं क्लिक दबा के रखूंगा, ये एक सिलेक्शन हो रही है, ये सिलेक्शन आपने पूरी सिलेक्ट करी है यहाँ से यहाँ तक, और जहां से पॉइंट सेट करता हूँ वहां ला, ला के छोड़ेंगे तो आप देखेंगे सिलेक्शन हो जाएगी। अब आपने करना है क्या, आपने करना है कंट्रोल जे, और इस लेयर को अगर यहाँ से क्लोज करेंगे तो आप देखेंगे कि सिलेक्शन इतनी आपने काट डाली है जितनी आपने सिलेक्शन करी थी। ठीक है, बट हम ये यूज़ नहीं करते, ज़्यादातर मैं यूज़ नहीं करता, बल्कि मेरे ख्याल से शायद ही कोई यूज़ करता हो। ठीक है, हम जो यूज़ करते हैं, इसको यहाँ से डिलीट कर दें, वो होती है पॉलीगोनल लेसो टूल ज़्यादातर। वो कैसे, सबसे पहले आपने पॉलीगोनल लेसो टूल लेना है। इसका काम क्या है गौर से देखिएगा। अच्छा, इसकी मैंने बाकायदा एक डेप्थ मैंने इसकी वीडियो बनाई हुई है, वो भी लिंक मैं दे दूंगा, बट ये क्योंकि बिगिनर टू एडवांस है तो ये मेरा सिखाना फ़र्ज़ है तो मैं आपको सिखा रहा हूँ। बट इसकी और अगर आप, आप डीपली इसमें जाना चाहते हैं तो वो लिंक भी मैं ऊपर दे दूंगा, तो आप उस पर क्लिक करके उस चीज़ को भी सीख सकते हैं कि डेप्थ डीपली आप किस तरह इसको सिलेक्शन को कर सकते हैं। ठीक है जी, फिलहाल हम लेते हैं पॉलीगोनल लेसो टूल। इसका काम क्या, आपने क्लिक करा तो देखें ये वहाँ फिट हो गया, इसको समझे कि आपने कील ठोक दी। ठीक है, अब ये रबड़ बैंड है। ठीक है, आपने कील यहाँ ठोकनी है तो ये देखें ये रबर बैंड यहाँ पे फिक्स हो गया। अब ये बैंड इसी तरह मूव हो रहा है। ठीक है, ये इसी तरह इसी तरह इसी तरह इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह। फ़र्ज़ करें, फ़र्ज़ करें कोई दोस्त या आपका गलती से आपका हाथ हिल जाए और ये सिलेक्शन कुछ इस तरीके से हो जाए तो घबराना नहीं है। सबसे पहली बात घबराना नहीं है, आपने करना है डिलीट का बटन प्रेस। तो क्या होगा, जहाँ पे वो हुक हुआ था, जहाँ पे वो कील ठुकी थी, ऑटोमेटिक वहाँ से डिलीट होगा। और अगर आप डिलीट दबाते चले जाएंगे तो आपने सिलेक्शन बनाई थी वो डिलीट होती चली जाएगी। मतलब आप शुरू से भी मूव हो सकते हैं और बीच से अगर फर्ज करें यहाँ गलती से आपने सिलेक्शन कर दी तो आप डिलीट करेंगे, यहाँ से हट जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल इसको भी डिलीट करता हूँ। <clears throat> इस सिलेक्शन का काम क्या होता है कि सबसे पहले आप इसको जूम करते हैं।
बेस्ट सिलेक्शन के लिए है। आपने क्या करना है, यहाँ से लेना है जूम टूल, ये जूम टूल है, इसको पहले जूम कर लें सबसे पहली बात, ठीक है। अब आपको थोड़ा सा इसको नीचे करना है बर्गर को, तो आप यहाँ से ये देख सकते हैं स्क्रॉल बार के जरिए अप एंड डाउन कर सकते हैं, या फिर अगर आप स्पेस दबाते हो तो आपके पास हैंड आता है, इसके जरिए आप इमेज को मूव कर सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ से लिया आपने पॉलीगोनल लेसो टूल और इसको सिलेक्ट करेंगे इस तरह, इस तरह, इस तरह, इस तरह, ठीक है। आप इसको सिलेक्ट करते जा रहे हैं, ये मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। इसके ऊपर मैंने एक बहुत डीपली इसको मैंने सिखाया है, तो उसका लिंक मैं ऊपर दे दूँगा, ठीक है। जो प्रोफेशनल तरीका है उसको भी ज़रा विजिट कर लीजिएगा आप, ठीक है। फ़िलहाल क्योंकि बिगिनर है तो मैं आपको समझा रहा हूँ कि आपने फ़िलहाल ऐसे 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 सेलेक्ट करना है, क्लिक क्लिक करते जाना है और डबल क्लिक नहीं करना है। पहली बार डबल क्लिक करेंगे तो मसला हो जाएगा, सिंपल सिंगल क्लिक, ठीक है। आपने सिंपल सिंगल क्लिक करा, ऐसे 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 बात है। फिलहाल आपको मैं इसको जल्दी जल्दी सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हैं, ठीक है। आप किनारे पे चलते चलते इसको पॉइंट से पॉइंट मिलाएंगे, जैसे ही पॉइंट से पॉइंट मिलाएंगे एक सर्कल आएगा, आपको दिख रहा होगा, और इसका मतलब ये चिपकने के लिए तैयार है। यहाँ पे आप इसको क्लिक करेंगे, ये सिलेक्शन हो जाएगी। अब आप कंट्रोल जे करेंगे, इसको यहाँ से बंद करें इसकी आई, तो आप देख सकते हैं बंद कर चुका है। अच्छा, और स्मूथ के लिए अगर आप बहुत बिल्कुल स्मूथ चाहते हैं तो बिल्कुल इसके बिल्कुल किनारे से मिला के आहिस्ता आहिस्ता क्लिक करें। थोड़ा सा ये काम है, इसमें आपका सब्र तहम्मुल चाहिए होता है, ठीक है जी। और आप इसको इस तरह सेलेक्ट करेंगे बिल्कुल। उसके अलावा उसमें भी अगर आपको और सॉफ्ट चाहिए कटिंग तो वो मेरी मैंने लिंक में दे दूंगा, उसको ज़रूर विजिट कीजिएगा, जो मैंने वीडियो बनाई डीपली। अच्छा, ये एक है मैग्नेटिक लेसो टूल, इसका काम क्या है, मैं मेरे ख्याल से शायद ही कोई यूज़ करता हो, पर इसका काम ये है कि अगर आप क्लिक करेंगे और अब आपको क्लिक करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपने एक दफ़ा क्लिक करना है और आपने इसको मूव कराना ही हो। सिंपल आप इसको मूव कराते जा रहे हैं, ऐसे ही खुद ब खुद चिपकता जा रहा है किनारों से। ये सिर्फ एक वक्त में एक कलर की साइडें पकड़ता है, ठीक है, जैसे देख रहे हैं आप साइड पकड़ता हुआ जा रहा है, ठीक है। वैसा आपको लग रहा होगा कि बहुत ही कोई आसान टूल है भाई, ये मुझे बहुत ही बकवास टूल लगता है, पर आप देख सकते हैं कि सिलेक्शन कर रहा है तो एक किनारे पकड़ना स्टार्ट कर दिया इसने, ठीक है। और ये सिलेक्शन होगा यहाँ से, यहाँ से पॉइंट, जैसे ही पॉइंट से पॉइंट मिलाएंगे और क्लिक करेंगे तो सिलेक्शन हो जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं इसकी सिलेक्शन हो गई। तो ये तरीके हैं तीन सिलेक्शन के, ठीक है। एक तो पॉलीगोनल लेसो टूल हो गया, लेसो टूल हो गया और मैग्नेटिक लेसो टूल हो गया। अच्छा जी, अब आप कंट्रोल डी से इसके सिलेक्शन गायब करें, कंट्रोल ज़ीरो से पेज को फिट करेंगे आप, ठीक है। कुछ आपको कुछ शॉर्टकट्स बता रहा हूँ। अगर आप कंट्रोल, अ, प्लस दबाएंगे, कंट्रोल दबा के प्लस दबाते रहेंगे तो इमेज जूम इन होगा, कंट्रोल माइनस करेंगे जूम आउट होगा, कंट्रोल ऑल्टर ज़ीरो करेंगे तो एक्चुअल जो इमेज का साइज होगा आपके सामने वो आ जाएगा, और अगर कंट्रोल ज़ीरो करेंगे तो पेज हो जाएगा बिल्कुल फिट आपके सामने, ठीक है जी।
अच्छा जी, इसके अलावा हमारे पास के नीचे होते हैं कुछ object selection tool, quick selection tool और magic wand tool. Magic wand tool क्या करता है कि इसको फिलहाल मैं ऊपर वाले को डिलीट करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, इसके लॉक खोलने के लिए ऑल्टर डबल क्लिक करता हूँ, उसका लॉक खुल जाता है। मैजिक बैंड टूल का काम क्या है कि अगर आप एक वक्त में एक कलर सेलेक्ट करेगा, अगर आपने व्हाइट पे क्लिक करा तो आप देख सकते हैं पूरा व्हाइट सेलेक्ट हो गया। अब आप डिलीट दबाएंगे तो ये पूरा व्हाइट डिलीट हो जाएगा, सिंपल अंदर का बर्गर बचा रहेगा, ठीक है। कंट्रोल जेड, अगर आपको दोबारा ही वापसी, वापसी आना है तो एडिट पर आके आप इसको अंडू कर सकते हैं। अंडू, जैसे आप अंडू करेंगे और दोबारा एक दफ़ा और अंडू करेंगे तो कलर वापसी आ जाएगा। इसकी शॉर्टकट की मतलब फ़र्ज़ करें आपने कोई काम करा और उसमें कुछ गलती हो गई, तो अगर आप कंट्रोल जी दबाते हैं या एडिट में आके अंडू पे क्लिक करेंगे तो ये वापसी आ जाएगा, ठीक है। तो एक तो ये तरीका हो गया। अच्छा, एक है quick selection tool. Quick selection tool क्या करता है, अगर आपने एक वक्त में एक कलर सेलेक्ट करना है तो क्लिक करके रखना है तो ये ऑटोमेटिक वो एक कलर को सिलेक्ट करता चला जाएगा, ठीक है। बट अगर इसके आगे पीछे कलर इससे मिलते जुलते इसको समझ में आए तो उनको भी सिलेक्ट कर लेगा। तब आप क्या करें, तब आप ऑल्टर दबा के रखें, आप देखेंगे प्लस का साइन आ रहा है। अगर आप ऑल्टर दबाते हैं तो माइनस का साइन हो जाता है। आपने हल्का सा इस पर क्लिक रखना है तो आप देख सकते हैं ये इसको यहाँ से रिमूव करेगा, ठीक है जी। हल्का सा क्लिक करना है आपने ऐसे ऐसे, और फिर ऑल्टर दबा के इसको यहाँ से ही उठा सकते हैं, ठीक है। और फिर इसके बाद आप न्यू लेके आए, ऑल्टर दबा के माइनस आया, इसको हटाया, तो ये इस तरह से सिलेक्शन हो सकती है, ठीक है जी। ये एक तरीका है सिलेक्शन का। कंट्रोल डी से इसको गायब करते हैं। एक और तरीका है ना है वो ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल। किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना हो अगर, ऑब्जेक्ट से मतलब इसके अंदर इतने सारे ऑप्शन, इतने सारे कलर आ रहे हैं, आपको कोई एक कलर सेलेक्ट करना हो, जैसे कि ये बन, अच्छा ये न्यू वर्जन के अंदर है एडोबी के अंदर, ठीक है, उसका पुराने वर्जन में ना हो तो कोई टेंशन की जरूरत नहीं है, आप बाकी उसे काम चलाइएगा। आपने इतना एरिया सेलेक्ट करा, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ऑटोमेटिक जो आ, कलर इससे मिलता जुलता है बन से, जो हाईलाइट हुआ हुआ है उस एरिया को ये सिलेक्ट करने की कोशिश करेगा। जैसे इसने कर लिया, जस्ट लाइक अगर मैं ये देख रहे हैं आप बीफ है, इसको सिलेक्ट करा, इतने एरिया को, येलो भी आ रहा है और भी आ रहा है, बट ज़्यादा मोस्टली मेरा कलर जो हाईलाइट हुआ मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ वो है बीफ। तो जैसे ही मैं इसको छोड़ूंगा तो उसने ज़्यादातर बीफ वाले हिस्से को कवर कर लिया, ठीक है जी। ओके जी, तो ये तीन टूल हो गए हमारे पास और ये तीन टूल हो गए, ठीक है जी। जब तक के लिए इस पर आप प्रैक्टिस करते रहें, ठीक है। जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत जल्द फ्रीलांसिंग का कोर्स लाने वाला हूं जो आपके लिए बिल्कुल न्यू एंड इंप्रूव होगा। Thank you so much, जब तक के लिए बाय।